पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूक मामले को लेकर कांग्रेस और भाजपा एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूक पर रविवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने हिमाचल के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन के माध्यम से बीजेपी हिमाचल प्रदेश ने आग्रह किया कि पंजाब सरकार के इस कृत्य की उच्च स्तरीय जांच की जाए और दोषियों के खिलाफ जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई की जाए। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंजाब के फिरोजपुर में एक जनसभा को संबोधित करना था, लेकिन वे सभा स्थल तक नहीं पहुंच सके। उन्होंने कहा कि रास्ते में पंजाब सरकार द्वारा संरक्षित उपद्रवियों और तथाकथित किसान संगठनों द्वारा सुनियोजित ढंग से रास्ते को अवरुद्ध किया गया, जिसके कारण प्रधानमंत्री को लगभग 20 मिनट तक एक फ्लाईओवर पर रुकना पड़ा, जो कि उनकी सुरक्षा में बेहद बड़ी चूक और उनके खिलाफ सोची समझी साजिश है। उन्होंने कहा कि ज्ञापन के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी आग्रह करती है कि पंजाब सरकार के इस कृत्य की उच्च स्तरीय जांच की जाए और दोषियों के खिलाफ जल्द से जल्द सख्त कार्रवाई की जाए।
देश के इतिहास में ये पहली बार इस प्रकार की घटना हुई, जब देश के प्रधानमंत्री पाँच तारीख को फिरोजपुर में लगभग बयालीस हजार करोड़ से भी ज़्यादा के उद्घाटन और शिलान्यास करके पंजाब के विकास के लिए एक बहुत बड़ा योगदान देने जा रहे थे। तो वहाँ कांग्रेस की सरकार ने जिस प्रकार से गैर जिम्मेदाराना व्यवहार किया और प्रधानमंत्री जी को उस सभा में पहुंचने, उस कार्यक्रम में पहुंचने से पहले कुछ लोगों ने रोक दिया और वो संभव है कि सरकार के इशारे पर ही एक तरह से वो सारी घटनाक्रम वहां पर घटित हुआ है। हम इसकी कठोर निंदा करते हैं। आज हमने महामहिम राज्यपाल महोदय जी को ज्ञापन दिया है कि इस सारे संदर्भ में उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए और जो दोषी है उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो संवैधानिक दायित्वों का निर्वहन कर रहे हैं प्रधानमंत्री के बतौर पर, और इससे बढ़कर के मैं ये भी मैं कहना चाहूंगा कि आज वो देश की नहीं दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता हैं और उनकी सुरक्षा किस प्रकार से गैर जिम्मेदाराना तरीके से पंजाब की सरकार ने वहां पर खतरे में डाली, तो ये सब चिंता का विषय है। और चिंता का विषय ही नहीं, मैं समझता हूं कि कि पंजाब सरकार जो कांग्रेस पार्टी की सरकार है, उनकी एक तरह की द्वेष की एक भावना इसमें दिखती है। और ऐसी परिस्थिति में मेरा फिर से इस बात के लिए जोर से आग्रह है कि इसमें निश्चित रूप से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए जो दोषी है। प्रधानमंत्री जी को लगभग 20 मिनट तक एक जगह सड़क पर रुकना पड़ा और अंततः काफिला मुड़ करके फिर वापस जो है वो प्रधानमंत्री जी का वहां से चला गया। तो ये परिस्थिति अगर निर्मित हुई है तो ये कांग्रेस पार्टी की सरकार के तौर तरीके जिस प्रकार से बदले की भावना से, द्वेष की भावना से, घृणा की भावना से जो कार्रवाई की गई है, उसकी पूरे देश में, पूरे प्रदेश में जितनी भी निंदा की जा सकती है वो कम है।
Bureau report, city channel, Shimla.